friends, आज का topic है कि ब्लाउज में सामने का जो पल्ला है वो ऊपर क्यों चढ़ता है। बहुत से लोगों को ये परेशानी होती है, ब्लाउज का जो सामने का पल्ला है वो ऊपर चढ़ रहा होता है। तो इसके बेसिकली दो कारण होते हैं, दोनों कारणों के बारे में आज बात करेंगे और चार अलग अलग patterns पे बताऊंगा ताकि आपको सभी तरह के patterns पे आपको इसको कैसे ठीक करना है इसका आइडिया मिल जाए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कटोरी ब्लाउज के बारे में। देखो, कटोरी ब्लाउज जब भी आप बनाते हैं तो कटोरी ब्लाउज में दिक्कत क्या आती है। मान लो कि आपका ब्लाउज ऊपर चढ़ रहा है सामने की तरफ से, तो उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। देखो, इसका पहला कारण तो ये हो सकता है कि आपकी जो ब्लाउज है वो लेंथ कम पड़ रही है, है ना, लेंथ कम पड़ रहा होगा, ये हो सकता है। और क्या हो सकता है, अगर आपका ये जो डॉट का पॉइंट है ये अगर ऊपर चढ़ रहा है, डॉट का जो पॉइंट है वो अगर आपका ऊपर चढ़ रहा है, उस कंडीशन में भी आपका ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो मेन क्या हो सकता है, एक तो लंबाई और दूसरा हो सकता है डॉट का पॉइंट। अब देखो, ये दो दोनों चीजें हैं, ये रिलेटेड किससे है, ये डॉट से ही रिलेटेड है। अब आप बोलेंगे कि सर अगर लंबाई कम पड़ रही है तो डॉट से रिलेटेड कैसे हुआ। तो यहां पर मैं आप लोग को एक बात क्लियर करना चाहूंगा, अगर आप ब्लाउज को चाहे एक साथ काट रहे हैं चाहे अलग अलग काट रहे हैं, आपने जो भी लेंथ लिया, मान लो पंद्रह इंच का लेंथ लिया, एक इंच मार्जिन दिए, तो वो दोनों पल्लों में तो एक बराबर देंगे ही। तो मिस्टेक कहां पर होती है? देखो, डॉट से कनेक्शन है, ये मैंने क्यों बोला, क्योंकि पफ क्रिएशन नहीं हो पाता है ब्लाउज में। अक्सर ये जो प्रॉब्लम है ये हैवी साइज के ब्लाउजों में आती है, इसीलिए आज का जो हेडिंग है ये हैवी साइज के ब्लाउज के ऊपर में है। क्यों? क्योंकि हैवी साइज में ना पफ क्रिएशन ज्यादा लगता है। अब यहां पर ये जो चीज देखना, ये आपका क्या हो गया, ये डॉट हो गया। अब यहां से लेकर के यहां तक हमने इसको एक डॉट लगाया, किस लिए, पफ क्रिएट करने के लिए। तो ये जो इतना स्पेस है ये आप देख पा रहे हैं, ये क्या क्रिएट करता है, पफ क्रिएट करता है। तो जब पफ क्रिएट करता है ना, तो उसको केवल इस साइड पोर्शन की जरूरत नहीं होती, उसको लेंथ की भी जरूरत होती है, ठीक है, इस तरह से लंबाई की भी। तो वो लंबाई और साइड का एरिया मिल करके जब ऐसे पफ बनाता है तो वहां पर कपड़ा कम पड़ जाता है। इसीलिए हम इसको सिंपल सा लैंग्वेज में क्या बोलते हैं कि लेंथ कम पड़ रहा है। तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या है, देखो, अगर आपको सिर्फ पफ क्रिएशन में दिक्कत आ रहा है या लेंथ अगर आपको लग रहा है कि कम पड़ रहा है, तो आप लेंथ को इस तरह से बढ़ा दें, ये देखो, ठीक है। लेकिन अगर आपका डॉट का पॉइंट भी, अगर ये वाला जो पॉइंट है ये भी आपका ऊपर चढ़ रहा है, तो आप सीधा सा इस पॉइंट को जितना ऊपर चढ़ रहा है उतना नीचे लेकर के इस तरह से नीचे लेके आ जाओगे पॉइंट को भी। तो ये तो बात हो गई किसकी, कटोरी पैटर्न की। अगर मान लो आप बना रहे हैं प्रिंसेस कट, तब के कंडीशन में क्या करोगे, तो प्रिंसेस कट में एक बात ध्यान देना, जैसे ये आपका क्या है, मान लो डॉट का पॉइंट है, ये सेम यहां भी रहता है क्योंकि दोनों को अलग-अलग काट करके हम निकाले रहते हैं। अब मान लो जैसे आपको केवल लेंथ कम पड़ रहा है या पफ क्रिएशन पे कम पड़ रहा है, तो आप इसको इस तरह से दोनों साइड से, कटोरी में भी और प्रिंसेस की क्रॉस पट्टी में भी, दोनों में बढ़ा देंगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर डॉट भी आपको ऊपर चढ़ता हुआ दिख रहा है, मान लो आपको लग रहा है कि पॉइंट भी इसका सही जगह पे नहीं बैठ रहा, तो ये जो पॉइंट है जितना आपका ऊपर चढ़ रहा है उसको आप नीचे ले आएंगे, ठीक है। तो इससे ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अब आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट कौन सा पैटर्न है? बेल्ट ब्लाउज का। तो जो आपका बेल्ट ब्लाउज है वो किस तरह से यहां पर आप चेंज करोगे, तो इसमें भी सेम कंडीशन है। ये इसका क्या है, ये फ्रंट पल्ला है, है ना, ये फ्रंट का पोर्शन है। अब इसमें ये आपका मेन डॉट पॉइंट रहता है, जो भी खेल है इसी से है, इनसे हमें मतलब नहीं है, ठीक है, जो भी है इसी से है। तो मान लो कि ये आपका ये वाला पॉइंट है, सॉरी ये इस तरह से पॉइंट है और ये यहाँ से हमने इस प्रकार से इसका डॉट दिया हुआ है। तो अगर आपको लेंथ कम पड़ रहा है तो आप इस तरह से इसका लेंथ बढ़ा दोगे। अक्सर इसमें ध्यान देना क्योंकि जब भी ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है डॉट ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है या फिर क्या पफ क्रिएशन में पफ में प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो दोनों ही कंडीशन में आपको लेंथ को ऐसे बढ़ाना है, ना कि ऐसे सीधा, ठीक है। ये ऐसे कभी भी बढ़ाने की जरूरत नहीं है। आपको जो लेंथ है वो सेंटर पे बस बढ़ाने की जरूरत है, इधर इस तरह से कभी भी बढ़ाने की जरूरत नहीं है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब पॉइंट में प्रॉब्लम है तो पॉइंट को आप नीचे ले आओ ऐसे, अगर ऊपर चढ़ रहा है तो। अब बहुत से लोगों के साथ ये भी शिकायत आती है कि कभी-कभी होता क्या है, पॉइंट अक्सर हम बात करते हैं ऊपर चढ़ने की, अगर मान लो पॉइंट ज्यादा ऊपर चढ़ा हुआ है तो उस पॉइंट को आप नीचे भी इस तरह से ला सकते हैं, वो किसी और वीडियो में अलग विस्तार से बात करेंगे। सिंगल डॉट ब्लाउज के बारे में हम लोग बात करते हैं। सिंगल डॉट ब्लाउज है तो एकदम सरल, ये इस तरह से आप इसका लेंथ बढ़ा दोगे और उसके बाद ये जो आपका पॉइंट है मान लो यहाँ है तो उसको उठा के यहाँ ले आएंगे। जितना आपको डॉट में फर्क लग रहा है उतना नीचे कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके अलावा जितने भी पैटर्न्स बनते हैं, मान लो कि वो मद्रास कट हैं या और किसी भी तरह के ब्लाउज जैसे सब्यसाची हैं, सेम इसी प्रकार से होगा। मैंने जो बताया कि आपका जो ब्लाउज अगर ऊपर चढ़ रहा है तो उसका सबसे बड़ा रीजन क्या है कि पफ क्रिएट करने के लिए जितना उसको कपड़ा चाहिए वो उतना कपड़ा नहीं मिल पाता। हम यहाँ पर पफ क्रिएट करने के लिए मान लो ये गैपिंग जो है वो साढ़े तीन इंच का दे दिए, तो हमने केवल साइड पोर्शन को ही तो दिया ना, ये साइड हिस्सा हो गया आपका, लेकिन जो हिस्सा आपको लेंथ में चाहिए वो तो नहीं मिल पा रहा है ना। तो लेंथ के लिए इसी मार्जिन को आपको बढ़ाना होता है, बस इतना बढ़ा दो और उसके बाद जो आपका ब्लाउज ऊपर चढ़ रहा है वो नॉर्मल आ जाएगा। इसके लिए कुछ विशेष बातें ध्यान रखनी होती हैं और वो बातें क्या-क्या हैं वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। अक्सर हेवी साइज ब्लाउजों में आप देखते हैं कि ब्लाउज का जो कमर है वो क्या होता है, लूज होता है, है ना। तो कमर आपको लूज नहीं रखना है कभी भी, आप कमर को अच्छे से टाइट रखें। दूसरी बात, अगर आपको मान लो जरूरत पड़ती है तो आप ब्लाउज का जो बैक पार्ट होता है बैक जो पार्ट होता है आप उसको क्या करें, हाफ इंच बड़ा काट दें। ये भी इसका एक सॉल्यूशन होता है कि आपने बैक पार्ट को बड़ा काटा तो आप इस तरह से जब उसको खींच के वियर करेंगे, पहनेंगे तो वो बराबर बैठता है। तो ये एक अलग कंडीशन है, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम है जो जहां से होती है उसके बारे में मैंने आज इस video में आप सभी लोगों को बताया। मुझे उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो जो है वो पसंद आया होगा। अगर आप लोग हमारे यहाँ से पेपर कटिंग्स वगैरह मंगाना चाहते हैं, चाहे किसी भी तरह के ब्लाउज का हो, सूट का हो, 100% फिटिंग के साथ में कैश ऑन डिलीवरी पर, तो डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, आप उस पर व्हाट्सअप करके पूरी डिटेल्स ले सकते हैं। अगर आपको कॉल करना है, कुछ पूछना है, तो सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 7 बजे का टाइम रहता है, आप हमारे मैनेजर से बात करके उसकी पूरी डिटेल ले सकते हैं। बाकी I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए topic के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।